दोस्तों तो आज हम देखेंगे अच्छी नीन लेना कि इतना महत्पोपुडण है एक राम नाम का लड़का था और उसके दोस्त का नाम शाम था दोनों भी बहुत अच्छे दोस्त थे और पढ़ाई में भी बहुत होशियार थे पर कुछ दिनों बात राम के स्वभाव में कुछ बदलाव आने लगा वह चिड़चिड़ापन महसुस करता था और ठकाववासा उल्जववासा रहता था उसको सिरदर्द भी होने लगा और आखों के नीचे कालापन भी आने लगा वह अपना पूरा दिन मोबाईल में बिताता था और टीरी भी बहुत ही ज़ादा देखता था फिर उसके मार्क भी बहुत ही कम आने लगे क्यूंकि वह आनलाइन लेक्चर में सोता रहता था जब शाम उसको कॉल करता था तब वो उठाई नहीं पाता था और जब राम कॉल करता था तब शाम सोता रहता था राम की समय सारणी पूरी विचलित हो चुकी थी उसके दोस्त को यह बात समझ में आई तो उसने राम को समझाया ज्यादा देर तक मोबाईल देखने से टीवी देखने से और कम सोने से यह तुझे सब हो रहा है ऐसा शाम ने राम को बताया फिर राम ने शाम को बोला मुझे क्या करना चाहिए? फिर शाम ने राम को बोला तुम्हें रोद साथ से आठ घंटे अच्छी नेन लेना है मोबाईल टीवी का उप्यो बहुत ही कम करना है और पढ़ाई में अच्छे से ध्यान देना है और अपनी सेहत का ध्यान रखना है फिर थोड़े दिनों बाद राम में अच्छा बदलाव आया और वह अच्छी नेन सोने लगा फिर उसके मार्क भी अच्छे आने लगे तो बच्चों जल्दी सोना और जल्दी उठना मुनशको स्वास्थ और बुद्धिमान बनाता है